दोस्तों, त्रिपुरा एक ओपन स्टेट है। यहाँ दो मेडिकल कॉलेज हैं, एक Agartala medical college government college है और दूसरी प्राइवेट कॉलेज है त्रिपुरा मेडिकल कॉलेज, टीएमसी कहा जाता है उसे। तो इस प्राइवेट कॉलेज में अदर स्टेट के 20 कैंडिडेट्स इसमें एडमिशन ले सकते हैं, जिसमें कैटेगरी वाइज कोटा होता है, यानी कि 12 सीट इसमें जनरल कैटेगरी की होती हैं, 4 सीट ओबीसी कैटेगरी की होती हैं, इसके अलावा 3 सीट इसमें एससी कैटेगरी की होती हैं और 1 सीट एसटी कैटेगरी की होती है अदर स्टेट के लिए। तो इस प्रकार से इसमें category wise quota other state के लिए private medical college Tripura medical college में होता है। तो इसके रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट हो चुके हैं और ये इसे डायरेक्टरेट ऑफ मेडिकल एजुकेशन पर अवेलेबल है इसका नोटिस। तो इसकी जैसे ही हम नोटिस ओपन करते हैं तो इसमें जो इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने हैं वो 6, 7, 8 नवंबर 2020 को इसके रजिस्ट्रेशन होंगे। इसके बाद में रजिस्टर्ड कैंडिडेट की मेरिट लिस्ट टेंथ नवंबर 2020 को डिस्प्ले हो जाएगी और चॉइस लिस्ट आप यानी कि चॉइस फिल कर सकते हैं 11 और 12 नवंबर 2020 2 बजे तक। इसके बाद में रिजल्ट अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी फोर्टीन्थ नवंबर 2020 को और इसके बाद में फिजिकल वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स का होगा आपको फिफ्टींथ, सिक्सटींथ और सेवनटीन्थ नवंबर 2020 और फर्स्ट राउंड के एडमिशन की लास्ट डेट एटीन्थ नवंबर 2020 शाम 5 बजे तक होगी। तो ये इसका रजिस्ट्रेशन शेड्यूल है। इसकी वेबसाइट पर जाकर के आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसकी website M C C dot Tripura dot nic dot in है, उस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। इसके बाद में हम बात करें इसकी टोटल सीट्स की, तो जो त्रिपुरा स्टेट के कैंडिडेट हैं उनके रिम्स इम्फाल में 13 सीट्स रिजर्व हैं उन कैंडिडेट के लिए जो त्रिपुरा स्टेट के रहने वाले हैं। इसके बाद में अगरतला मेडिकल कॉलेज में 96 सीट रिजर्व हैं और त्रिपुरा मेडिकल कॉलेज में स्टेट कोटा की 80 सीट कम फीस पर अवेलेबल है त्रिपुरा स्टेट के रहने वालों के लिए। जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं, कोई भी स्टेट का कोई भी कैंडिडेट इन पर एडमिशन ले सकता है त्रिपुरा मेडिकल कॉलेज में, उनके लिए 20 सीट्स हैं। कैटेगरी वाइज मैं आपको डिस्ट्रीब्यूशन बता चुका हूं। इसके अलावा बीडीएस के लिए रिम्स इम्फाल में 7 सीट है और इसमें गुवाहाटी में 3 सीट्स हैं। इसमें इसमें बीएचएमएस और बीएमएस के लिए भी सीट दी गई है। बीएमएस के लिए राजस्थान में एक सीट है, हरियाणा में एक सीट है। तो इस प्रकार से ये सीटें हैं वो रिजर्व हैं अदर स्टेट में भी त्रिपुरा स्टेट के लिए।
अभी हम इसके रजिस्ट्रेशन फीस की बात करें तो इसकी टोटल रजिस्ट्रेशन फीस जनरल के लिए 1500 रुपीज़ है। इसके बाद में जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए 1400 रुपीज़ है। एससी एसटी पीडब्ल्यूडी इसके लिए टोटल 800 रुपीज़ इसकी रजिस्ट्रेशन फीस है। तो ये कंडीशन है त्रिपुरा स्टेट के लिए। मैं आपको बता दूं यहाँ कि जो त्रिपुरा स्टेट के अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं जो मैनेजमेंट सीट पर एडमिशन लेना चाहते हैं जो 20 सीट के लिए, उनकी फीस 12 लाख रुपीस हो चुकी है। पिछली बार तक ये 8 से 9 लाख रुपए के बीच में पड़ती थी, इस साल ये 12 लाख रुपए हो चुकी है इसकी फीस। बाकी जानकारी ओपन स्टेट की बुक में मिल जाएगी आपको, उसमें कर्नाटका, केरला और त्रिपुरा के बारे में मैंने अच्छी तरह समझा रखा है कि अदर स्टेट के कैंडिडेट ओपन सीट पर कैसे एडमिशन ले सकते हैं, क्या उनकी प्रीवियस ईयर की Cutoff रही है, 2-3 साल की Cutoff भी दे रखी है मैंने उसमें, एडमिशन लेने का प्रोसेस वगैरह सब कुछ समझा रखा है कर्नाटका, केरला और त्रिपुरा का ओपन स्टेट की बुक में। तो इसको आप हमारी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी जो ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें भी लिंक दिया गया है, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी थी त्रिपुरा स्टेट के बारे में। बाकी स्टेट की जैसे जैसे जानकारी मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।